नमस्कार दोस्तों, stockgeni यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है एनएससी से डेटा अपने Excel में फेच कर सकते हो और अपनी analysis को और इन्हेंस कर सकते हो और मैनुअल analysis के बजाय आप ऑटोमेटेड analysis कर सकते हो with the help of Excel. So Excel में analysis करने के लिए आपको डेटा की जो जरूरत पड़ेगी वो एनएससी से आप लाइव डायरेक्टली जो है अपने Excel में फेच कर सकते हो। तो कैसे कर सकते हो और किस तरह के स्कैनर्स और किस तरह के analysis आप कर सकते हो, मैं आपको जस्ट एन एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने बनाया हुआ एक, आप ये देखो, मैंने एक यहाँ पर एक Excel जो है, Excel पे जो है एनएससी का डेटा फेच किया हुआ है, ये nifty 50 का है। और यहाँ पर आप देखो सारे, मैंने यहाँ पे एक OHLC स्कैनर लगाया है, रेजिस्टेंट एंड सपोर्ट का स्कैनर लगाया हुआ है जो ऑटोमेटेड कैलकुलेट हो जाता है। तो ये आपका काफ़ी टाइम बचाता है। OHLC यानी जो ओपन हाई लो स्ट्रेटजी है वो मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है। तो जो भी stocks में या जो बाई सेल सिग्नल मिलते हैं आप सिंपली यहाँ से करके आप देख सकते हो और इस स्ट्रेटजी से यदि आपको ट्रेड करना है तो आप ट्रेड ले सकते हो, आप देख सकते हो। तो इस तरह की फाइल आप कैसे बना सकते हो वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कैसे आप ये डेटा जो है फेच कर सकते हो, क्योंकि ये देखिए ऑटोमेटिक रिफ्रेश भी होता रहेगा और लाइव अपडेट होता रहेगा। जैसे अभी जो प्राइस है यदि आप यहाँ से रिफ्रेश करोगे तो जो रिफ्रेश प्राइस है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो जो लास्ट trader प्राइस है nifty का, यहाँ देखो ग्यारह हज़ार दो सौ उन्नीस। तो ये एक बार हम वेरीफाई भी कर लेते हैं। एनएससी की वेबसाइट मैंने ऑलरेडी खोली हुई है, यहाँ पर मैं इसको जस्ट रिफ्रेश कर देता हूँ। तो आप देखो यहाँ पे होम में यदि हम जाते हैं तो ये ग्यारह हज़ार दो सौ बाईस यानी दो सौ उन्नीस था तो ग्यारह हज़ार दो सौ बाईस, तो ये अपडेट होता रहता है लाइव। तो अभी Market लाइव है तो ये चेंज हो रहा है। तो कैसे हम इसको कर सकते हैं Excel में, मैं उसको आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। आपको कुछ नहीं करना, आप सिंपली जो है एक Excel फाइल ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है एनएससी की वेबसाइट पे जाना है यहाँ पर, और यहाँ से आपको जो है Market डेटा पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको जाना है इंडाइसिस पे। इंडाइसिस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, nifty 50 का हम जो है डेटा फेच कर रहे हैं अपने Excel फाइल में, तो nifty 50 पे एक बार हम क्लिक कर लेंगे तो एक नए टैब में ये जो है डेटा इसका ओपन हो जाएगा इस तरीके से। और सिंपली आपको इसका जो है राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट पे आप जब क्लिक करोगे तो इसकी जो कोडिंग है वो यहाँ पर खुल जाएगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको जाना है नेटवर्क पे, तो यहाँ पर आपको नेटवर्क पे क्लिक करना है।
आप जब नेटवर्क पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक आएगा, मैसेज आएगा कि प्रेस कंट्रोल एंड आर। मैं ऑलरेडी फेच करता रहता हूँ तो डायरेक्टली ये ओपन हो गया, लेकिन आपको वहाँ पे हो सकता है कंट्रोल एंड आर प्रेस करने के लिए आएगा। तो कंट्रोल एंड आर जब आप प्रेस करोगे तो पूरी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ से आपको सर्च क्या करना है, सिंपली आप यहाँ फिल्टर आप जो देख रहे हो यहाँ पे आप nifty सर्च कर लो। जैसे ही आप nifty सर्च करोगे आपके पास ये डेटा आ जाएगा equity index, equity stock indices. तो इस पर आपको क्लिक करना है, तो आप इस पर क्लिक कर लीजिए, बहुत सिंपल है। और क्लिक करते ही आपके पास ये सारी डिटेल्स यहाँ पर ओपन हो जाएंगी। तो आपको मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कौन-कौन से डिटेल्स हमें चाहिए ताकि हम जो है डेटा फेच कर, कर पाएँ। तो आप नोटपैड खोल लो, एक नोटपैड पे आप जो है पहले से जो डेटा मैं आपको बता रहा हूँ आप जो है कॉपी एंड पेस्ट कर लो। तो सबसे पहले जो हमें कॉपी एंड पेस्ट करना है वो करना है ये हमारे पास जो डेटा है यूआरएल का। तो यूआरएल हमें हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया। उसके बाद हमें जो है नेक्स्ट जो चाहिए हमें, हमें यहाँ पर ये एक्सेप्ट एनकोडिंग वाला जो डेटा है इसको आप यहाँ तक कॉपी कर लो, जी जेड I P तक ये काम करेगा। उसके बाद एक्सेप्ट लैंग्वेज आप कॉपी कर लो पूरा, ये आपका रिक्वेस्ट हेडर्स के नीचे आपको मिल जाएगा। ये आप देख लो रिक्वेस्ट हेडर्स, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ये मैं क्यों कॉपी करवा रहा हूँ आपको, मैं अभी आपको बताऊंगा जब हम Excel फाइल में जाएंगे वहां पर हमें ये डिटेल्स डालनी होंगी। और उसके बाद हमें एक और चाहिए हेडर यूजर एजेंट। तो यूजर एजेंट का डेटा यहाँ से आप जो है डिटेल्स यहाँ पे कॉपी कर लो अपने नोटपैड में। तो यहाँ पर हम जो है कॉपी कर लेते हैं, ये हमने कर लिया। उसके बाद हमें जो है एक डिटेल और चाहिए, वो चाहिए हमें कुकीज़ की। तो कुकीज़ की जो वैल्यू है आप ये देखो, ये जो दिख रहा है सेट कुकीज़ VMSB, तो यहाँ से आप डेटा जो है यहाँ से इसके आगे से आप कॉपी कर लो इक्वल टू तक, यानी जो डोमेन लिखा हुआ है इससे पहले जो सेमी कॉलन है इससे पहले इक्वल टू तक आपको ये डेटा, ये जो डिटेल है कॉपी करनी है कुकीज़ की, और इसको भी आप उठा के यहाँ पे रख लो, सिंपल। अब हमने ये डेटा, मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर ये सारी डिटेल्स कॉपी कर ली, यूआरएल हमने कॉपी कर लिया और ये हेडर्स हमने कॉपी कर लिया और ये कुकीज़ की वैल्यू हमने कॉपी कर ली। तो ये सारी डिटेल्स हमें चाहिए होंगी Excel फाइल में। तो Excel फाइल हमने यहाँ ऑलरेडी खोला हुआ है, ये मैंने खोल लिया यहाँ पे। यहाँ से आपको जाना है डेटा टैब में। यदि आपके पास जो है Excel का सिक्सटीन्थ वर्जन है ऑफिस का, तो आपको सिंपली यहाँ पे ये डेटा मिल जाएगा टैब, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको जो ये न्यू क्वेरी है इस पे आप क्लिक करोगे। उसके बाद आपको जाना है फ्रॉम वेब के ऑप्शन में, यहाँ पे आप आओ। उसके बाद सिंपली आप जो है एडवांस पे क्लिक कर लीजिए, यहाँ पे आप जो है अपना यूआरएल पेस्ट कर दीजिए। सॉरी, ये मैंने गलत पेस्ट कर दिया, यूआरएल हमें पेस्ट करना है, यानी हमें ये पेस्ट करना है।
तो एडवांस के ऑप्शन में जाके हमें यूआरएल पेस्ट करना है, तो हमने यूआरएल यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और यहाँ पर आपको जो मैं आपको बता रहा था, जो हेडर्स हमने कॉपी किए थे वो यहाँ पर हमें एंटर करने हैं। तो आप यहाँ से देखो एक्सेप्ट एनकोडिंग यहाँ से कॉपी कर लो, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, यहाँ पे उसके आगे की वैल्यू हमने कॉपी कर ली और यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। सिंपल है, एक ऐड हेडर कर लीजिए दोबारा से, क्योंकि हमें ये ये भी ऐड करना है एक्सेप्ट लैंग्वेज, तो हमने यहाँ पे लैंग्वेज को कॉपी कर लिया। उसके बाद लैंग्वेज की जो वैल्यू है वो यहाँ तक कॉपी कर ली। उसके बाद ऐड हेडर्स, हेडर यहाँ पर हमें जो है ये यूज़र एजेंट कॉपी करना है। मैं ये डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप सिंपली वहाँ से कॉपी एंड पेस्ट करके कर लोगे। यूज़र एजेंट डाल दिया, यहाँ पर ये वैल्यू मैंने यहाँ से उठाई और यहाँ पे डाल दिया। और उसके बाद जो है आपको कुकीज़ डालनी है, तो कुकीज़ यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कुकी, और जो वैल्यू है वो यहाँ से मैं उठा के इसका पेस्ट कर देता हूँ इक्वल टू तक। ठीक है दोस्तों, यहाँ से ये सारी वैल्यूज जो है आपको पेस्ट करनी है इस तरीके से एज इट इज़, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा। ये डिटेल्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप डायरेक्टली यहाँ से कॉपी करके अपना एक्सेल में आप इंसर्ट कर दीजिए, आपका जो है nifty फिफ्टी का डेटा फेच हो जाएगा। आपको यहाँ पर करना है क्लिक ओके पे, और आप देखिए यहाँ पर आपका जो है ये कुछ एरर है, the header value not supported. ठीक है, कुछ हमने गलत करा है शायद, देख लेते हैं। ये सेमी कॉलन हटा देते हैं यहाँ से, आप देखिए देखिए तो ये जो वैल्यू है यहाँ पर ये आ गया। अब ये जो लिस्ट है यहाँ पर आप ये नाम देख रहे हो, ये जो नेम है यहाँ पर आप इस नेम को चेंज भी कर सकते हो, यहाँ पे आप चेंज कर दो, nifty फिफ्टी मैंने कर दिया। उसके बाद आप इस लिस्ट पे क्लिक करो तो ये रिकॉर्ड्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद इसे यहाँ पर टू टेबल पे आप क्लिक करोगे तो ये पूरा डिटेल जो है आपका ये आएगा, एक पॉपअप आएगा, कुछ नहीं करना आपको, इस पे सिंपली आपको ओके पे क्लिक करना है, ये डिटेल्स आ जाएंगी। यहाँ पर ये आप जो देख रहे हो ये, ये जो टू साइड एरो बने हुए हैं, यहाँ पर आपको जो है एरो पे क्लिक करना है। और यहाँ पर आप ये देखो, यहाँ पर ये सारे सिंबल्स हैं, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो जो जो आपको डिटेल चाहिए या जो जो डेटा आपको रिक्वायरमेंट है, आप यहाँ से उसको टिक कर सकते हो। अभी फ़िलहाल मैं इसको जो है जैसा सब पे टिक है मैं इसको ऐसे ही टिक करके ओके कर लेता हूँ और डेटा यहाँ पर ये देखो आपका यहाँ पे लोड हो गया डेटा सारा ये। अब यहाँ पर आपको जो जो कॉलम चाहिए आप वो सिंपली कॉलम रख सकते हो, अदरवाइज आप रिमूव कर सकते हो। तो मैं जो बेसिक्स कॉलम्स हैं वो रखता हूँ और बाकी मैं रिमूव कर देता हूँ। जैसे कॉलम प्रायोरिटी है इसको मैंने रिमूव कर दिया यहाँ से। उसके बाद ये वाला जो कॉलम है सिंबल वाला, इसको भी मैं हटा देता हूँ, हम सिर्फ नाम रख लेते हैं। ओपन वैल्यू हमें चाहिए, हाई वैल्यू चाहिए, डे लो चाहिए, लास्ट प्राइस चाहिए, प्रीवियस क्लोज भी हम रख लेते हैं और आगे देख लेते हैं। उसके बाद है column one change, change percentage रख लेते हैं, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होगी, इसको बिठा देते हैं। ईयर हाई यदि आपको चाहिए, year high, year low, traded volume चाहिए तो ये आप रख सकते हो। उसके बाद टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम ये चाहिए, ये इसकी रिक्वायरमेंट मैं इसको हटा देता हूँ फिलहाल आपको दिखाने के लिए। आपको जो रिक्वायरमेंट है आप रख सकते हैं, जिस जिस भी वीक डे वीक लो ये यदि आपको रखना है तो ये आप रख लीजिए, नहीं रखना है मत रखिए। तो ये सब आपके ऊपर है, वीक डे वीक लो, ये सारी वैल्यूज़ फिलहाल मैं हटा देता हूँ यहाँ से। वीक लो भी हटा दिया मैंने यहाँ से, 365 डेज़ के रख लेते हैं। ये डेट हटा देता हूँ, ये वाला कॉलम भी मैं हटा देता हूँ, डेट वाला जो भी कॉलम है ये भी हटा देता हूँ। पाथ की जो डिटेल है वो भी हटा देते हैं, सिंबल सीरीज ये भी हटा देता हूँ, कॉलम डेटा मेटा ये भी मैं हटा देता हूँ, रिक्वायरमेंट नहीं है। तो बेसिकली भी मैंने जो बेसिक रिक्वायरमेंट वाली जो वैल्यूज़ हैं वो मैंने यहाँ पर रख ली हैं और बाकी जो वैल्यू आप अपने हिसाब से इसको ऐड और रिमूव कर सकते हैं। सिंपल है, कुछ नहीं करना है। जैसे ही आपने ये करा उसके बाद आपको जो है यहाँ पे क्लोज एंड लोड करना है। क्लोज एंड लोड आप जब करोगे तो ये आपका जो है यहाँ पे लोड हो जाएगा। देखिए वैल्यूज़, ये देखिए यहाँ पर ये डिटेल वैल्यू यहाँ पर आ गई। इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। तो देखा आपने, इस तरीके से जो है हम लाइव डेटा फेच कर सकते हैं nifty का जो ओपन प्राइस, इसको आप मैनुअली भी चेंज कर सकते हो यहाँ पे, या फिर आपको यदि वहाँ पर चेंज करना है तो आप सिंपली जो है डेटा पे जाइए, शो क्वेरीज पे जाइए, इस पे डबल क्लिक करिए तो आपका वो पावर क्वेरी वाला जो विंडो है ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने हिसाब से रीनेम कर सकते हो उसको। यहाँ पर आप जो है सिंबल डाल दो, यहाँ पे आप इसको चेंज कर दो, ओपन हाई, इसको मैंने लो कर दिया, इसको एल टी पी कर देता हूँ, last price, last close price, चेंज, और इसी तरीके से आप जो है चेंज कर सकते हो। ये मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया। अब दोबारा से क्लोज एंड लोड कर लेते हैं। तो आप देखो यहाँ पर ये आपका सिंबल आ गया, ओपन आ गया, high low, last trade price, last close price, ये सारी डिटेल्स यहाँ पर आ गई। तो इस तरीके से अब आप जो है इसका, अब आपको यदि रिफ्रेश करना है तो आप सिंपली यहाँ पे रिफ्रेश पे आप क्लिक करोगे तो ये रिफ्रेश होता रहेगा। जैसे last traded two hundred two one six है तो आप यहाँ से आराम से रिफ्रेश कर देखिए लास्ट ट्रेडेड 213 हो गया। आप इसको जो है एनएससी की साइट से आप इसको जो है मैच कर सकते हो आराम से। मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। देखिए 11,216 है करंट प्राइस और वहाँ पर हमारा जो अभी आ रहा है, हमने यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो इसके आसपास ही आएगा क्योंकि ये जो है रिसेंट अपडेट होता रहता है। देखिए 213 है, यहाँ पर 213 ऑलरेडी अपडेटेड है, तो यहाँ से आप इसे अपडेट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है एनएससी का डेटा अपने Excel में फेच कर सकते हो और फेच करने के बाद आप अपने हिसाब से अपनी analysis कर सकते हो। इस तरह का जो है आप जो है बना सकते हो। ये थोड़ा मैंने डायनेमिक बनाया है, मैं आपको आने वाले वीडियोस में शेयर करूंगा कैसे आप इसको बना सकते हो। इस तरह से आप जो है Option Chain Analysis के डेटा भी आप इस तरीके से बना सकते हो और अपना analysis कर सकते हो। Option का भी मैंने यहाँ पर डेटा फेच किया है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि किस तरीके से आप Option का डेटा बना सकते हो और ये सारा कैलकुलेशन मैंने किया है। दोस्तों यदि आपको ये जो फाइल मैंने बनाई हुई है अपने analysis के लिए, यदि आपको ये फाइल चाहिए तो आप मुझे जो है ईमेल कर सकते हैं, मैं आपको ये फाइल भेज दूंगा। तो दोस्तों आप सिंपली आप इस तरीके से जो है डेटा अपना फेच करके अपने analysis, जो भी analysis या जो भी स्कैनर आप लगाना चाहते हैं वो स्कैनर लगा के आप अपने analysis कर सकते हैं। बहुत ही आसान है, सिंपल है। आने वाले वीडियोस में मैं आपको और थोड़ा जो है इसको मॉडिफाई कर, करके बताऊंगा कैसे आप इसमें analysis ऐड कर सकते हो, कैसे स्कैनर्स ऐड कर सकते हो और डायनामिकली आप कैसे जो है डेटा फेच कर सकते हो, सारे इंडाइसेस के, Option चेन के डेटा कैसे फेच कर सकते हो, ये मैं आपको आने वाले वीडियोस में दोस्तों बताऊंगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और यदि आपने चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियोज़ मैं बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे और आप नई नई चीज़ें जो हैं स्टॉक Market से जुड़ी किस तरीके से analysis करते हैं या किस तरीके से डेटा फेच करते हैं या जो भी analysis मैं शेयर करता हूं वो आपको मिलते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, जय हिंद।